बहुत लोगों को आज भी लगता है कि एक जबर्दस बिजनस करने के लिए कुछ बहुत ही जादा यूनिक, कुछ बहुत ही हट क्या आइडिया चाहिए होता है लेकिन क्या कोई ये सोच सकता है कि एक रुपे की टॉफी से भी 300 करोड रुपे का बिजनस बन सकता है पल्स कैंडी एक एसी टॉफी जिसने अपने इनोवेशन से इंडिया की कैंडी मार्केट के अंदर एक बहुत बड़ा रेवलूशन क्रियेट कर दिया I know आप यही सोचे होगे न कि कैंडी मार्केट के अंदर भी कोई इनोवेशन हो सकता है क्या Is it even possible? पल्स कैंडी जब मार्केट में आई तो टॉफी खाने वालों के लिए मालो सब कुछ बदल सा गया था सिर्फ 8 मैंडों में 100 करोड और 2 सालों में 300 करोड रुपे की सेल करते हुए पल्स कैंडी ने सालों से बिक्रोए कैंडी ब्रांट की नीव हिला दी सवाल यह है कि पल्स कैंडी ने आखिर ये सारी चीज़े करी कैसे और सबसे इंपोर्टेंट हमारे लिए वो कौनसे पारफुल मार्केटिंग लिसन्स है जो हम इस केस्टेडी से सीख के अपने बिजनस के अंदर इंप्लेमेंट कर सकते हैं इस वीडियो इस ब्रट्यू बाइक कुकु एफेम जिसके बारे में हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे पल्स कैंडी जितनी टेस्टी है उसकी कहानी उतनी ही जादा दिलजस्प है सो ये कहानी शुरू होती है साल 2013 में जब अल्पनली बे मैंगो बाइट और कच्चा मैंगो बाइट ये टॉफी मार्केट को रूल कर रही थी चाहे कोई ग्रोस्टी स्टोर हो या फिर कोई पनवारी हर एक जगा पर इनी टॉफी का नाम था अगर ऐसे में आप मार्केट के अंदर एक कैंडी लॉंच करने का सोचो तो आपको कोई बेवकूफी कहेगा लेकिन पल्स कैंडी के साथ ऐसा नहीं था पल्स कैंडी की शुरुबात 1929 में बने DS ग्रूप यानि कि धर्मपाल सत्यपाल ग्रूप ने करी थी और साल 2013 ये वो टाइम था जब DS ग्रूप ने कैंडी मार्केट के अंदर कदम रखने का फैसला किया लेकिन मार्केट के अंदर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम थी विराइटी सीकिंग बाइंग बिहेवियर इन सिपल वर्ट्स आप जब भी कोई भी समान करीदने के लिए मार्केट में जाते हो तो आप विराइटी सीक करते हो आप देखते हो कि मैं को कितनी विराइटी के प्रॉड़क्स मिल रहे हैं और मार्केट की इसी प्रॉड़म को पल्स ने अपनी सबसे बड़ी ताकत बनाया पल्स कैंडी साल 2015 में मार्केट में लाउंच होई और लाउंच होने के सिफ 8 महीने के अंदर इस कैंडी ने 100 करोड रुपे की सेल्स क्रॉस कर ली आप यही सोच होगे ना कि अगर कंपनी को आईडिया साल 2013 में आया तो फिर साल 2015 तक आखिर क्यों वेट किया वेल इस बात का जवाब चुपाव है DS ग्रॉप के बाकी प्रॉड़क्स के अंदर रजनिगंदा, बाबा, इलाइची, पास-पास और कैच के मसाले यह सारे के सारे भी DS ग्रॉप के ही प्रॉड़क्स हैं DS ग्रॉप को एक चीज तो रेलाइज हो गए थी, कि मैंगो केंडी एक ऐसी चीज है जो कि इस देश के कोने कोनों में कंज्यूम हो सकती है और इसके बाद DS ग्रॉप ने यह डिसाइड किया कि जो भी बनेगा मैंगो से ही बनेगा इंडिया में गुजरात और राइस्तान के काफी सारी एरियास के अंदर कच्चे आम के उपर नमक और मसाले लगा कर बेचे जाती है जो चीज लोगों को बहुत ज़ादा पसंद है यह देखते हुए DS ग्रॉप को एक आइडिया आया कि क्यू ना हम इसी चीज को टॉफी के अंदर पाउडर्ड फॉर्म में इंट्रिद्यूस कर दे आज पल्स कैंडी के अंदर आप जो टैंगी मसाला देखते हो ना उस चीज का जनम यहीं से हुआ था इस साल 2015 में इंडियन कंजूमर्स के टेस्ट और प्रेफरेंसिस को समझते भी स्वीट कैंडी के अंदर टैंगी मसाला डालकर DS ग्रॉप ने पल्स कैंडी को लॉंच कर दिया अब कैंडी को लॉंच तो कर दिया लेकिन सवाल यह है कि अब इस कैंडी को लोगों तक पहुँचा या कैसे जाए लोगों तक पल्स कैंडी को पहुचाने के लिए DS ग्रॉप ने यूज़ किया अपना extensive distribution network DS ग्रॉप हर एक पनवाडी तक पहुचा जो अल्रीडी उनके प्रड़क्ट्स रखते हैं और उनको एक ही चीज़ कही कि आपके पास smoker है चाहे आपके पास कोई भी बंदा है और वो टॉफी मांगे या चुइंगम मांगे आप उनको पल्स कैंडी ही देना and the moment लोगों ने पल्स कैंडी को consume करना शुरू किया वो इसके दीवाने हो गए साल 2015 उस टाइम पर ना तो जीवा आया था और ना ही लोग उतना जादा पेटे अम्यूज करते थे तो change was a very big problem अब दुकांदारों की आदत होती थी कि जब भी कोई उनसे change मांगता था और उनके पास change नहीं होता था तो वो लोग उनको टॉफी देते थे इस चीज़ को देखते वे DS group हर एक दुकांदार तक पहुचा और उनको यहीं का कि जब भी आप change के बतले कोई भी टॉफी दे रहे हो तो pulse टॉफी ही देना pulse candy का टेस्ट बनाये कुछ इस तरीके सथा कि जब भी कोई pulse candy को खाता तो उसका और ज़्यादा खाने का मन करता जिसी इसके चलते अब लोग एक टॉफी नहीं बलकि पूरा-पूरा डबबा pulse candy का खरीने लगे जब यह चीज होने लगी तो देस ग्रॉफ के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो गई वो प्रॉब्लम थी excessive demand मारकेट में pulse candy की इतनी ज़ादा demand आने लगी कि देस ग्रॉफ उसको फुलफिली नहीं कर पा रही थी डेस ग्रॉफ पे बाद सिर्फ 60% तक का ही stock होता था जिसके चलते अब बहुत सारे दुकान दारों ने pulse candy की black marketing करना शुरू कर दिया यानि कि वो बोल रहते थे कि out of stock है और उसके बाद pulse candy को store करके आगे महेंगे में बेशते थे जब भी कोई उनसे महेंगे में खरीदने आता था जाए इंडिया के अंदर candy का market सालाना सिर्फ 14% से ग्रो कर रहा था वही पर pulse candy की sales year on year 25% की growth rate से ग्रो कर रही थी आपको ये जनकर बहुत हेलानी होगी लेकिन pulse candy actually में कच्छा mango bite की एक copy है उसे अगर कुछ अलग बनाता है तो वो है उसके अंदर का मसाला BS Group में market के अंदर अरेड़ी बिक रही एक candy को हलका सा change करके अपना एक नया product launch कर दिया जो चीज आज उनके लिए एक profit making machine बन चुकी है अगर आपके सोच बड़ी है तो आप एक रुपे की टॉफी से भी एक बहुत बड़ा business create कर सकते हूँ जैसे की pulse candy ने करा बिसनस किसी प्रोड़क्स से नहीं बलके इंसान की सोच से बड़ा होता है और ऐसी कई सारी बाते the magic of thinking big इस बुक के अंदर भी बताई गई है I know बुक पढ़ना बहुत ही जादा मुश्किल और time consume में होता है इसने आप इस बुक की समरी कुको FM पर भी easily सुन सकते हूँ जिससे आपका time भी बचेगा और आपके पैसे भी इन फाक मुझे कुको FM पर the art of money getting ये audiobook भी बहुत जादा पसंद है क्योंकि ये बुक आपको पैसो के बार में ऐसी चीज़े बताईगी जो आपको कभी भी school और college में सीखने को नहीं मिलती और अभी तो कुको FM के holy sale भी चल रही है इन सारे की सारे बड़े ब्राइंच के मार्केट में होते वे भी पल्स केंडी ने सिर्फ दो साल के अंदर अंदर तीन सो करोड रुपे की sales आखिर कैसे कर ली वेल इसका एक बहुत बड़ा reason है the snowball effect पल्स केंडी को सबसे पहले गुजरात और रायस्तान के अंदर छोटे चोटे एरियास के अंदर लॉंच किया था जहां पर लोगों ने जब पल्स केंडी को टेस्ट किया तो उनको इसका टेस्ट बहुत जादा पसंद आया और उसके बाद लोगों ने बाकी लोगों को जा जाकर इसके बारे में बताना शुरू किया देखते ही देखते पल्स कैंडी का नाम इतना जादा हो गया था कि गुजरात और राजिस्तान के भार से भी इस कैंडी की डिमांड आने लगी जब लोगों ने Pulse Candy को टेस्ट किया तो लोगों ने और ज़ादा Pulse Candies Purchase करी उसके बाद डबा Purchase किया और उसके बाद लोगों ने और बहुत सारे लोगों को जा जाकर भी इसके बारे में बताना शुरू किया और पूरे बारत से Pulse Candy की डिमांड आने लगी और आपको तो पता है कि जब एक मीम बनता है तो दस मीम और बन जाते हैं और देखते ही देखते Pulse Candy वेंट वाइरल इजी तो प्रोनाउंस नेम, जब अधस टेस्ट, एक्स्टेंसिव डिस्ट्रिबूशन नेटवर्क और तगड़ी पैकेजिंग के थुरू Pulse Candy ने इंडिया में सालों से बिक रहे ब्रांच को बीट करते हुए मार्केट के अंदर अपनी जगा बनाई Pulse एक perfect example है कि कैसे अब मार्केट में अल्री बिक रहे प्रोड़क्स को हलका सा चेंज करके जब अधस मार्केटिंग टेकनीक्स का यूज़ करके करोड़ों रुपे का धंदा खड़ा कर सकते हो पता है ऐसी कुछ कहानी है वीनीता सिंग की Sugar Cosmetics जिस ब्रैंड को आज से 3 साल पहले तक कोई जानता भी नहीं था आज वो ब्रैंड मेपिलीन और लैक में जैसे सालों से खड़े हुए ब्रैंच को टककर दे रही है सवाल यह है कि वीनीता सिंग ने आखिर ऐसा किया क्या किसे 5 साल के अंदर उन्होंने 3000 करोड रुपे से भी जादा कि कंपनी खड़ी कर दी अगर यह जाना है तो राइट वाली वीडियो ज़रूर देखना